Hey guys welcome to my YouTube channel Bhagyashree Uttarakhandi vlog में आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। गाइस सबसे पहले आप सभी लोगों को मेरा प्यार भरा पलक। तो यहाँ पे ब्लॉग की स्टार्टिंग कर रही हूँ मैं आज सवेरे से। तो थोड़ा थोड़ा करके शाम तक का आज का पूरा ब्लॉग बनेगा। सो आइए ब्लॉग में आज का ब्लॉग काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो आइए फिर ब्लॉग में। सो तो सुबह के टाइम ब्रेकफास्ट में मैक्रोनी मैगी दोनों हैं, आप देख सकते हैं। और ये देखिए बाहर का मौसम, अच्छी सी धूप आई है। और दिखाओ पूरी। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, मैं अभी खेत में गई थी तो मम्मी ने ना परसों मैंने उसमें दिखा था वीडियो में कि जो कड़वा करेला है ना, उसका बहुत बड़ी बेल हुई है। तो उसमें एक बार तो खा ली, दूसरी बार की अभी मैं लेके आ रही थी वहाँ से सब्ज़ी। तो आप देख सकते हैं जितना थाली का साइज़ है ना, उतने बड़े ये करेला हुआ है। और और इसका टेस्ट भी बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, आपको पता ही है पहाड़ का कोई भी चीज़ होगा ऑब्वियस सी बात है कि उसमें टेस्ट बहुत अच्छा होगा। इस इस वजह से ना बाहर के अगर हम सब्ज़ी खाते हैं ना कहीं भी जाके तो मुझे वो टेस्ट आता ही नहीं है। आलू, पहाड़ी आलू का टेस्ट ही इतना अच्छा होता है, पूछो मत। करेला, कद्दू, लौकी, तोरई, कुछ भी बंद गोभी गोभी कुछ भी जो वो मम्मी लगाती है खेतों में, इतने टेस्टी होता है, आप बता नहीं सकते मैं आप लोगों को। तो यहाँ पे आज हम सूखी बनाएँगे करेले की सब्ज़ी, कड़वे करेले की सब्ज़ी। तो यहाँ पे मैं लेके आ गई हूँ। अभी एक सब्ज़ी और जो मैं बनाऊँगी शाम को आ, मतलब शाम का इंतज़ाम कर रही हूँ। तो अभी और एक सब्ज़ी लेके आती हूँ। तो यहाँ पे मैं मिर्ची भी लेके आ गई थी। ये पॉली हाउस से तोड़ी हुई है, काफ़ी ज़्यादा तीखी है, दिखने में पतली लग रही है, पर ये बहुत ज़्यादा तीखी हो रही है, बहुत ज़्यादा। तो यहाँ पे एक सब्ज़ी ये हो जाती है। और इसको ना अगर मैं अच्छे से बनाऊँ, ज़्यादा मसाले वसाले डाल के, तो मेरी बच्ची भी बहुत अच्छे से खा लेती है। तो अभी थोड़ी देर के बाद मिलती हूँ आप सभी लोगों के, ओके? तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैं फिर से तोड़ के ला गई हूँ खेत से दूसरी सब्ज़ी, जो आपको अभी मैंने बोला ना करेले के बाद मैं अभी दूसरा इंतज़ाम भी करती हूँ, तो वो ये है कि थोड़ा सा बैगन हुए हैं और ये ना ख़राब हो जाएँगे, क्योंकि बारिश के दिन है आजकल, आपको पता ही है, पहाड़ों में देखिए हो भी गए देखो नीचे से, तो इसलिए ये तोड़ के पापा ने तोड़े थे तो मैं ले आई। और यहाँ पे ये बीन इतनी, थोड़ा मूली, ये मूली अभी बड़ी नहीं है, नहीं तो पिछली बार तक बहुत बड़े होते थे, इस बार ना आप सभी लोगों को पता है कि बारिश इतनी देर में आई है तो इसलिए ये अभी छोटे ही हैं। फिर अभी दो चार महीने एक आध महीने अच्छे से बारिश होगी तो अच्छे से हो भी जाएगा। तो और यहाँ पे है ये शिमला मिर्च और जो मम्मी के पुराने पेड़ वाले हैं मतलब एक बार लगा दो दो तीन साल तक उसमें अच्छे से उसका ख्याल रखोगे पेड़ों का तो उसमें मतलब आते जाते हैं। और अभी मम्मी ने जो नए वाले लगाए हैं ना, उनमें इतने प्यारे प्यारे शिमला मिर्च हो रखे हैं। तो यहाँ पे मैं इसका एक टैपसी आलू डाल के थोड़ा ये समझ लीजिए कि मिक्स वेज टाइप का बनाती हूँ। और इसलिए बोलती हूँ ना, पहाड़ी जो खान पान होता है, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है और बहुत ही अच्छा होता है। देखिए, मूली इतनी अच्छी होती है, भले ही ये बड़ी नहीं हुई है, लेकिन ये इतनी टेस्टी होती है पहाड़ी मूली कि आप बता नहीं सकती मैं आप लोगों को, बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। और और ये लाल वाली ना, इस सब्ज़ी की ही होती है ये वाली। और यहाँ देखिए आप, बीन कितनी सॉफ्ट और कितनी कोमल हो रखी है। जहाँ हम रहते हैं, वहाँ पे ना ये वाली बीन मिल नहीं पाती। बीन मिलती है सिर्फ़ एक दुकान पे और वो भी मतलब बहुत वो करने के बाद कि ले आना आप। वहाँ पे बीन आएगी तो वो अलग अलग बीन भी अलग अलग होती है। कोई पेंसिल बीन, कोई कैसी, ये कौन सी है मुझे नहीं पता। लेकिन ये बीन घर पे जब भी मम्मी मतलब ऐसा कभी नहीं होता कि घर पे ऐसी कोई सब्ज़ी नहीं होगी या मम्मी ने कोई सब्ज़ी नहीं लगाई या मम्मी के हाथ से कोई सब्ज़ी हुई नहीं। उनके हाथ से हमेशा ठंड हो, गर्मी हो, कैसा भी मौसम हो, मम्मी सब्ज़ी मम्मी की कुछ ना कुछ रहती ही है। मतलब बाहर से ऐसा नहीं होता कि बाहर से लाएँगे। मम्मी बहुत सारी देखिए, बैगन भी है, शिमला मिर्च है, अभी गो, बंद गोभी हो रखी है, चौलाई हो रखी है, लाई अलग से हो रखी है, पालक अलग से हो रखी है, धनिया मतलब इतने सारा मतलब चीज़ हो रखा है तो वो मम्मी ने बहुत मेहनत करके लगाती हैं। तो हम अभी शाम का बनाते हैं। खाना बनाना हम सॉरी सब्ज़ी कट करना मैं स्टार्ट करती हूँ। फिर आपसे मिलूँगी कुछ देर बाद। तो फ्रेंड्स, मैंने कड़वा करेला जो है राउंड से में कट करके इस पर मिला दिया है नमक। कुछ टाइम के लिए इसको छोड़ देती हूँ और तब तक दूसरी सब्ज़ी कट कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से ना सारे मतलब सब्ज़ियाँ कट कर ली हैं। बीन, आलू, बैगन, शिमला मिर्च और मूली। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने प्याज भी कट कट कर लिया है। और यहाँ पे थोड़ा सा मैंने लहसुन की कलियाँ भी और अब बनाने वाली हूँ मैं सब्ज़ी अच्छे से। तो प्याज आप सोच रहे होंगे ज़्यादा है, सब्ज़ी भी ज़्यादा है, इसलिए मुझे ऐसा लगता है क्योंकि मैं सब्ज़ी ज़्यादा खाती हूँ, मुझे ऐसा लगता है हर कोई पहाड़ी रोटी कम लेकिन सब्ज़ी उसको पूरी की पूरी चाहिए है। तो इसलिए सब्ज़ी मुझे ऐसा लगता है क्योंकि मैं ज़्यादा खाती हूँ तो पता नहीं और कितने औरों का अपना अपना हिसाब होता है। तो यहाँ पे मेरी सब्ज़ी बहुत बड़ी थाली में फ़ोन पे कमा रहा है, ये बहुत बड़ी थाली में है पूरी सब्ज़ी। और जबकि हम हैं ज़्यादा नहीं, चार लोग हैं फैमिली में तो <laughs> फिर भी मतलब सब्ज़ी बहुत ज़्यादा बनती है।
तो।